स्वयम प्रभा असीम शक्तियों वाली वन में रहने वाली एक योगनी रावन की बहन शूर्पन खाने इस योगनी की करुणा का फायदा उठाया इसकी सारी शक्तियों को चुरा लिया और उसके बढ़ते काले कदम उपवन के हर जीव के लिए मनहूस हो गए आखिर पहुंची गए रक्षपिला हमें जल्दी करना होगा काका स्वयम प्रभा की शक्ति ही आब अंगत को बचा सकती है बदा कद्दार क्यों है इसको फा के अंदर पता नहीं मैंने जो किया नहीं करता तो वो मुझे माल डालती है ये तो तब ही साबित होगा जब तुम उसके पास वापस जाओगे वाह ये तो बड़ी खूबसूरत कला है ठेहरो क्या हुआ हम इस स्थान से पहले वे गुजर चुके हैं गुफा का माया जाल हमें गोल गोल चक्कर कटवा रहा है इससे पहले कि डर इन सब को घेर ले तुम्हे कोई रास्ता ठोड़ना होगा जिसके अंदर उजाला पले वो बाहर के अंधेरे से क्या डरे राम चलो मेरे साथ स्वेम प्रभा तो मेरे सुर आप सब को यहां खी छेलाए आप? ठीक है? वो शूर्पनखा उसका क्या हुआ? मार डाला मैने उस दुष्ट राक्षसी को तुम्हारा मित्र अपनी मृत्यों के बहुत निकट है उस विश का जाल इसके पूरे शरीर में भैल चुका है मेरे भाई घबराओ मत तुम्हें हम कुछ नहीं होने देंगे आराम करो अंगत आराम अपनी पीडा को यह सहन नहीं कर पाएगा मुझे तुम्हारी थोड़ी सी जीवन उर्जा निकाल कर अंगत के शरीर में डालनी होगी तो कीजिये जो करना है मेरी क्रिया तुम्हें कुछ खशनों के लिए कमजोर बना देगी हनुमार लेकिन फिर असेम शक्ती का भंडार है तुम्हारे अंदर और तुम हो की अपनी ही ताकत से अंजान तुम्हारी शक्ती लेकर मैं उस सीता को जिन्दा निकल जाऊंगी राज करूंगी मैं रामते मेरी शक्ती चाहिए यह ले एक साथ नहीं नहीं एक साथ नहीं भर ले अपने आपको जब तक तु भटता चाहे यह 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 अज़िए पत्त कि लो ओ नहीं ओ नहीं वहाँ बस लो वहाँ बस लो आपना सब को कमाल है मैं भी तुझसे यही कहने आई थी तु नहीं मुझे तरपाया आज तेरा अंत निश्चित तुभारी हिम्मत कैसे हुई अक्सर किसी की जान लेना आखरी उपाय होता है लेकिन मारने से बड़ा बचाने वाला होता है क्रोध वो शस्त्र है जिससे मैं अरसों पहली त्याग चुकी थी क्या आप इसे बचा सकती है अब कुछ करना कठिन है आप प्रयास तो कीजिए नहीं आप हिमत मत छोड़िए एक बढ़ फिर कोशिश कीजिए अंगद राजकुमारी सीता कहा है ये मैं नहीं जानती लेकिन ये मायावी द्वार तुम्हें कई सपताहों की यात्रा की बचत दे कर यहां से सीधे समुद्र के तट पर पहुँचाएगा चलो तुम दोनों भी ना जामवन काका कुछ कहना था आपसे अंगद को मैंने नहीं हनुमान ने बचाया उसकी शक्तियां फिर से जागरत हो गई है उसके सत्य से उसका परिचय कराने का समय अब आ गया है क्या उस सत्य का भार उसके कंदे उठा सकेंगे कहां हुआ जनत दुलारी रामवधु आयोध्य की राजकुमारी सीता